ये महाराष्ट्र काउंसलिंग में कितना फ़ीस भरना है उसका थोड़ा कन्फ्यूजन है, इसके लिए हम लोगों ने ये फिर से एक वीडियो बनाया है। और एक्चुअली ब्रोशर में उन्होंने सब दिया है, लेकिन क्या है कि एक उन्होंने जो ऑल इंडिया कोटा का जो है, जो उसके लिए फ़ीस थोड़ा सा अलग रखा है, उसके लिए फिर मैंने एक शॉर्ट में सब कुछ चीज़ें दी हैं यहाँ पे, तो हम इसमें इस वीडियो में कवर करते हैं कि महाराष्ट्र काउंसलिंग के लिए आपको कितना अमाउंट भरना है। ये क्वेश्चन फॉर्मेट में हमने दिया है कि गवर्नमेंट, एडेड और प्राइवेट, ऐसे समझो तीनों इंस्टीट्यूट्स के लिए रहेगा, गवर्नमेंट, एडेड और प्राइवेट के लिए तो आपको फिफ्टी थ्री थाउजेंड है। फिफ्टी थ्री थाउजेंड में फिफ्टी थाउजेंड रिफंडेबल है और थ्री थाउजेंड रजिस्ट्रेशन फ़ी जो नॉन रिफंडेबल है। समझा कि फिफ्टी थ्री थाउजेंड है, उसमें से फिफ्टी थाउजेंड आपको वापस मिलेगा, थ्री थाउजेंड वापस नहीं मिलने वाला, यानी ये नॉन रिफंडेबल है। ये हो गया यानी गवर्नमेंट, एडेड और प्राइवेट के लिए करना होगा। तो खाली गवर्नमेंट के लिए जिनको करना है उनका है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, अगर जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट होगा तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, उसमें से ट्वेंटी थाउजेंड जो है वो आपको रिटर्न मिल जाएगा। थ्री थाउजेंड एज यूजुअल, जैसे हमने बोला कि रजिस्ट्रेशन फ़ी नॉन रिफंडेबल है। फिर खाली गवर्नमेंट के लिए ही करना है, गवर्नमेंट स्टेट के लिए करना है, लेकिन जो कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं जैसे S C, S T, O B C वगैरह जो है उनके लिए थर्टीन थाउजेंड है। ये सुबह भी मैंने समझा है, टेन थाउजेंड रिफंडेबल अमाउंट है और three thousand non refundable registration fee है, जो हमने पहले भी देखा था कि तेरह हज़ार, तेईस हज़ार और फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ये सब कुछ है। ये सुबह के ऑडियो यानी वीडियो में हमने सब दिया है, बस यही एक पॉइंट उसमें एक्स्ट्रा उन्होंने दिया है, ये वाला पॉइंट जो अभी मैं बोल रहा हूँ कि समझ लीजिए अगर किसी जो महाराष्ट्र से बाहर है या फिर महाराष्ट्र के भी स्टूडेंट्स हो, उनको अगर प्राइवेट जो अनएडेड कॉलेज है, जो यानी टोटली प्राइवेट है, उनका एक ऑल इंडिया कोटा इस स्टेट काउंसलिंग में भी आया है, तो उनके लिए अगर समझो फॉर्म भरना होगा या फिर उसके लिए अगर अप्लाई करना होगा तो उनको फिफ्टी टू थाउजेंड फ़ीस है। फिफ्टी टू थाउजेंड में ऑब्वियसली सेम जैसे दो हज़ार फ़ी वो रजिस्ट्रेशन है जो नॉन रिफंडेबल है और फिफ्टी थाउजेंड रिफंडेबल है, फिफ्टी थाउजेंड रिफंडेबल है। तो ये है समझो अगर कोई गुजरात से है, कोई राजस्थान से है, जिसको महाराष्ट्र के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना होगा तो उसके लिए फिफ्टी टू थाउजेंड फ़ीस है, उसमें से दो हज़ार उसके लिए क्या है जो नॉन रिफंडेबल है, फिफ्टी थाउजेंड रिफंडेबल है। और एक पॉइंट उन्होंने जोड़ा है कि जिन स्टूडेंट को समझो अगर महाराष्ट्र का कोई स्टूडेंट है, उसने स्टेट के लिए तो अप्लाई किया ही है, जो ऊपर हमने देखा था फिफ्टी थ्री वाला या फिर तेरह का या फिर तेईस वाला जो है सेक्शन, स्टेट के लिए अप्लाई किया, लेकिन उसको भी प्राइवेट का जो ऑल इंडिया कोटा है उसके लिए अप्लाई करना है, तो उससे दोबारा फिर उसे सेम अमाउंट भरना पड़ेगा कि ये जो हमने फिफ्टी टू यहाँ पे लिखा है ये सेम अमाउंट फिर से उसको दोबारा भरना पड़ेगा क्या? तो उन्होंने लिखा है यस, यानी आपको फिर से भरना पड़ेगा। यानी इन शॉर्ट अगर कोई स्टूडेंट <clears throat> Maharashtra का है, उसे स्टेट काउंसलिंग का उसने ऑलरेडी पेमेंट कर दिया है, लेकिन उसको फिर से प्राइवेट का प्राइवेट का ऑल इंडिया कोटा का, ये महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए मैं बोल रहा हूँ, प्राइवेट का ऑल इंडिया कोटा का अगर फीस भरना है नहीं उसके अप्लाई करना होगा ऑल इंडिया कोटा में, तो उसे फिफ्टी टू थाउजेंड अलग से भरना पड़ेगा, यानी फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री तो ऑलरेडी वो भर चुका है, साथ में ये फिफ्टी टू भी भरना पड़ेगा, यानी टोटल एक लाख फाइव थाउजेंड इतना अमाउंट उसको भरना पड़ेगा। उसमें से एक लाख जो है वो रिफंडेबल है, फाइव थाउजेंड नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो महाराष्ट्र में है और उनको प्राइवेट का ऑल इंडिया कोटा भी अप्लाई करना है, तो उनके लिए एक लाख फ़ी है, उसमें से फाइव थाउजेंड, एक लाख फाइव थाउजेंड है, उसमें से फाइव थाउजेंड नॉन रिफंडेबल है, एक लाख रिफंडेबल है, ठीक है। और जो महाराष्ट्र से बाहर के हैं उनके लिए तो खाली फिफ्टी टू ही है, फिफ्टी टू, और उनमें प्राइवेट का ऑल इंडिया कोटा वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये छोटा सा वीडियो मैंने बनाया इस ताकि, क्योंकि महाराष्ट्र का स्टेट काउंसलिंग का फ़ीस स्ट्रक्चर हमेशा कंफ्यूज करता है। सुबह तो मुझे लग रहा था कि थोड़ा उन्होंने ऑल इंडिया कोटा का अलग से नहीं रखा, लेकिन नोटिस बोर्ड में मैंने देखा, नोटिस सेक्शन जो है वेबसाइट पे, वहाँ पे एक उन्होंने नोटिस ऑल इंडिया कोटा के लिए अलग से दिया है, जो ब्रोशर में नहीं है। इसके लिए ये सब हम लोगों को एक्स्ट्रा में जोड़ना पड़ा ऐसा। तो ये भी थोड़ा सा वीडियो आप ध्यान से देखिए तो आपको समझेगा कि कैसे कैसे उन्होंने डिफरेंस किया है।